Hello friends, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। दोस्तों, इसका टाइटल आपने देखा होगा, डरपोक मत बनो। अब देखो, मेरी बात बुरी लग सकती है कई लोगों को, लेकिन वास्तविकता यही है, जो लड़का पक्ष होता है वो घबराता रहता है शुरू से लेके आखिर तक। ठीक होता क्या है, सामने वालों ने आपके ऊपर एक केस डाला, उस केस में उस F I R में कितनी सच्चाई होती है अपने दिल पे हाथ रख करके बोलो। जितनी भी F I R हमारे पास आती है, लड़के का कहना यही होता है कि सब marriage की डेट के अलावा कुछ भी सही नहीं है। कुछ मामलों में तो यहाँ तक बोला होता है marriage की डेट भी गलत लिखी है। अब बताओ, इतना भयंकर झूठ बोलने से पहले वो लोग डरे, उन्होंने सोचा कि क्या होगा? नहीं, आपके ऊपर एक मुकदमा दर्ज कर दिया, आपके गले में बन गई घंटी, अब वो बज रही है, बज रही है, बज रही है, और वो कई सालों तक बजती रहेगी। इसी तरह फिर दूसरा केस डाल दिया 125 CrPC। पूछते हैं सर ये फैक्ट्स के बारे में आप बताइए, बोलते हैं सारे के सारे गलत है सर, पहले से लेके आखिरी तक सब झूठ है, मेरी इनकम को चार गुना बढ़ा के बता रखा है, अपनी जॉब दिखाई नहीं है। आपके गले में लेकिन बन गई दूसरी घंटी, फिर बजाते रहो बजाते रहो और फिर पैसे भी देते रहो उनको। फिर उसके बाद डीवी का केस डाल दिया, गले में पड़ गई तीसरी घंटी, उसको भी बजाते रहो, और उसमें भी आपका कहना यही होता है कि साहब एक भी चीज़ सही नहीं है। अब हमारा कहना यह है कि जब उन्होंने इतने सारे झूठे मुकदमे डालने से पहले एक बार नहीं सोचा, एक बार नहीं डरा, लेकिन जब आप ये कहते हैं कि सर मुझे अपनी तरफ से कुछ करना है, अब आपकी तरफ से जो हो सकता है उस पर विचार किया गया, देखा गया कि आप अपने एंड पे उनके ऊपर क्या-क्या कर सकते हो, आपके परिवार वाले क्या-क्या कर सकते हैं, क्योंकि झूठ उन्होंने बोले, क्राइम उन्होंने कंडक्ट करे, बहुत सारी चीज़ें हुई हैं, और आप कुछ केसेज उनके ऊपर बनाते हो, बन के केसेस तैयार हो जाते हैं, और जब तैयार हो जाते हैं फिर आप घबराना शुरू कर देते हो, मैं ऐसा करूंगा तो कहीं वो वैसा ना कर दें, मैं ऐसा करूंगा तो वो दो केस और ना कर दें, मैं ऐसा करूंगा तो कहीं ऐसा ना हो जाए, मैं ऐसा करूंगा तो कहीं वैसा ना हो जाए। कोई सॉल्यूशन फिर आपके लिए नहीं है। इस पूरे देश के अंदर कोई भी व्यक्ति आपको कोई सॉल्यूशन नहीं दे सकता। आपके लिए सिर्फ एक ही है, फिर उनके केसेस में जाते रहो 500, 1000, 2000 किलोमीटर दूर और हर महीना उनको पैसा देते रहो। नो सॉल्यूशन, चाहे आप कुछ भी कर लो, कोई सॉल्यूशन नहीं, दसियों साल तक घिसोगे आप। अगर आप बाहर निकलना चाहते हो तो पहले आपको खुद को मजबूत करना पड़ेगा। छोटी छोटी चीजों से घबराना नहीं है, सोचना है हमने ये केस बनाया, अगर मन में कोई डाउट आ भी रहा है तो उसके सॉल्यूशन के बारे में सोचना है, ना कि इस बारे में कि मैं ऐसा करूंगा तो ऐसा करेंगे। ऐसे तो यार हर चीज का जस्टिफिकेशन आपका मन बना लेगा और आप पूरे जीवन कुछ कर ही नहीं पाएंगे। और अगर आप कुछ करोगे नहीं तो फिर आपको पता है रिजल्ट क्या है। हमारे पास तो ऐसे ऐसे लोग भी हैं जो दस दस साल से divorce केस ही चल रहे हैं, बारह बारह साल से 498 ही चल रहे हैं, तो फिर तो आप भी उन्हीं की तरह भीड़ का हिस्सा बन के रह जाओगे। भीड़ से अलग होना है तो भीड़ से अलग कुछ करना पड़ेगा ना। अब कितने लोग होते हैं जो काउंटर की स्ट्रेटेजी को फॉलो करते हैं और जैसा उनको गाइड किया जाए वैसे ही करते हैं, मुट्ठी भर लोग होते हैं, और वही मुट्ठी भर लोग आराम से साल डेढ़ साल में बाहर आते हैं, क्योंकि वो अपने पक्ष को इतना मजबूत कर लेते हैं कि सामने वाले को जहां दो डेट पे आपके पास आना पड़ेगा ना, तीसरी डेट पे वो टूट जाएगा कि मैं नहीं आना चाहता। उसको पता चल जाता है कि कितना भयंकर हो सकता है लॉ का मिसयूज करना और उसके लिए उसके साथ क्या-क्या हो सकता है।
अगर आप कुछ नहीं करते तो सीना चौड़ा करके हर डेट पे आपको धमकाते भी हैं, आपके साथ बदतमीजी भी करते हैं, आपसे पैसे भी लेते हैं और आपका हैरेसमेंट भी होता है और लिटिगेशन में भी आपका लाखों रुपए चला जाता है। चलाते रहो फिर तो ऐसे ऐसे व्यक्ति के लिए जो कि अपनी मेंटेलिटी ऐसी रखता है कि भाई मैं ऐसा करूंगा तो मेरे साथ कहीं ऐसा ना हो जाए, ये डर अगर आपके मन में है तो फिर आप इस लड़ाई को नहीं लड़ सकते। ये आप नोट डाउन कर लीजिए कहीं भी, केवल आपका हैरेसमेंट होगा और पूरी लाइफ इसमें खराब होगी। अभी आपको सोचना है कि आपको अपना हृदय पक्का करना है, आगे बढ़ना है, स्टेप लेना है, या फिर यही सब सोचते रहना है। एक आदमी ने आपके साथ जो कर रखा है उसकी वजह से आप और आपका पूरा परिवार आंसू बहा रहे हैं, उसके बावजूद भी आप लोगों से स्टेप नहीं लिए जाते। चलो एक तो होगी मजबूरी वाली बात कि सामने वाले के पास फाइनेंशियली कैपेसिटी नहीं है, पैसे नहीं है, इस वजह से वो नहीं कर पा रहे हैं। पर अधिकतर लोग तो मैंने वो देखे हैं जो फाइनेंशियली कैपेबल हैं, पैसे की कोई दिक्कत नहीं, लेकिन डर मेन वजह है, उनके दिल का जो डर है वो उनको करने नहीं देता कुछ। बहुत से लोग तो मैंने ऐसे भी देखे, काउंटर पे घनी वर्किंग की गई, एक एक महीना काउंटर पे लगा दिया गया, काउंटर जब बन के रेडी हो गए उसके बाद फाइल करने की हिम्मत नहीं हुई और पिछले तीन चार साल से आज तक झेल ही रहे हैं और आगे भी झेलते रहेंगे। आपको सौ बात की एक बात सीधी सीधी मैंने पहले भी कई बार बताई, आज भी बता रहा हूं कि अगर आप काउंटर नहीं करोगे इस चीज़ का कोई सॉल्यूशन नहीं है। आप आज किसी से सलाह लोगे, कल किसी से सलाह लोगे, परसों किसी और से सलाह लोगे, परमानेंट सॉल्यूशन कोई नहीं मिलने वाला। लड़ते रहो केसेज, और जल्दी जैसा कुछ कोर्ट में होता नहीं कि अगर आप सोचो मैं एक साल में दो साल में बाहर हो जाऊंगा, और म्यूचुअल वो लोग करते नहीं क्योंकि उनकी डिमांड हाई होती है, उस डिमांड को आप पूरा नहीं करना चाहते। तो आप इस चक्कर में पड़ते क्यों? जैसे पता चले आपके ऊपर F I R हो रही है, वो लोग अपना स्टेप लेने की कोशिश कर रहे हैं, उसी तरह में उनको कंट्रोल में कर लो ना, वो मेंटेनेंस वाले पार्ट तक उनको जाने ही क्यों देते हो? तो आपकी कमजोरी की वजह से ऐसा होता है। अब दोस्तों होता क्या है कि जब इस तरह की बात बताई जाती है बहुत से लोग नाराज भी हो जाते हैं, लेकिन दोस्तों नाराजगी से तो कुछ होगा नहीं ना, नाराजगी से सॉल्यूशन नहीं मिलने वाला, सॉल्यूशन मिलेगा अपनी कमी को दूर करके, और कमी हर किसी में है, आप में कोई और होगी, किसी और में कोई और होगी, मेरे में कोई और होगी। लेकिन दोस्तों एज ए लेमैन कहीं ना कहीं ठीक भी है, आपको डर लगता है, लेकिन आपको इसको ओवरकम करना है, देखना है कि सामने वाला किस हद तक गलत कर रहा है, वो नहीं डर रहा है तो हम हम तो अपनी सेफ्टी के लिए कर रहे हैं, खुद को बचाने के लिए कर रहे हैं, हम क्यों डरें? हम अब तक एक्यूज की फॉर्म में है और वो कंप्लेनेंट की फॉर्म में बैठे हैं, अब हमें कंप्लेनेंट बनना है और उनको एक्यूज की फॉर्म में लाना है। जिस दिन वो एक्यूज की फॉर्म में आ गए, जिस दिन बर्डन उनके ऊपर शिफ्ट हो गया, जिस दिन उनको आपके प्लेस पे आना पड़ेगा, जिस दिन उनको आपके प्लेस पे आके बेल लेनी पड़ेगी, जिस दिन उनको आपके प्लेस पे लॉयर हायर करना पड़ेगा, जिस दिन उनके पैसे खर्च होने लग जाएंगे, जिस दिन उनका हैरेसमेंट होना शुरू हो जाएगा, उस दिन उनको अपने आप अकल आ जाएगी और आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक ही आपका रीजनेबल पे या शून्य मेंटेनेंस या एलिमनी पर वो लोग कहेंगे सेटलमेंट कर लो और तब हम सेटलमेंट करेंगे। ये तरीका है इसका, बहुत सिंपल और बहुत साधारण समझने की बात है। आप आज समझते हो, दो साल बाद ये बात आपको समझ में आती है या दस साल बाद ये बात समझ में आती है। ऐसे ऐसे मामले हमारे पास रहे हैं जहां व्यक्ति पिछले दस दस साल से लड़ रहा है और दस साल बाद वो कहता है सर मैं अब अपनी तरफ से क्या कर सकता हूं, मैंने बहुत वीडियो देख ली है और इतनी हैरेसमेंट झेल ली कि मेरे खेत के खेत बिक गए, अब मुझे बताओ। तो अब ये आपके ऊपर है, आप उस स्टेज पे जाके ही बात समझना चाहते हो या अभी समझना चाहते हो, डिसाइड करो और स्टेप लो।